प्रसादम के लटू में चरवी मिलावच को लेकर श्रत धालू आक्रुश थी तो वहीं पूरे विवात मां गेंद्र सरकार एक्षन में आ गई है केंद्रिय स्वास्टमंत्री जेपी रडडा आंधर प्रदेश के सियम चंदर बाबु नाइडू से फोन पर बात की और इस मामले में रेपोर्ट मांगी साथी स्वास्टमंत्री ने मामले में कड़ी कारवाई का भरोसा भी दिया जैसी ये खबर मुझे मिली मैंने चंद्रबाव नाइडियू जी से बात की उनसे मैंने डीटेल उसकी लिए है और मैंने उनको कहा है कि आप तुरंत एक जो आपके पास अवेलेबल रिपोर्ट है वो रिपोर्ट आप मुझे भेज दे उस रिपोर्ट को मैं एक्जामेन भी करूँगा स्टेट रिगुलेटर से भी बाचीत करूँगा उनका क्या कहना है उसको भी जानूगा उस जो रिपोर्ट है जिस सोर्श से आई है उस रिपोर्ट को पूरी तहकीकात करके केंद्र सरकार के अलाब देश की दो सबसे बड़ी पार्टियों ने भी मामले में सीबियाई चांच की मांग की है मालूम हुआ मैं दो साल पहले गया था शिर्जाद दुनिया की सबसे बड़ी महलाओं का डैरी का एक फार्मर प्रोडूशर कमपनी है उससे घनहीं लेती थी यह सड़कार जो पीछे वाली सरकार थी और वो मैंने सुना कि जो घी थी अ scrutin सोबीर्ट रुपय में उससे घी लेता था अब जाँच के जाँच के दाइरे में आना चाहिये कि कितने रुपय का घी लिया गया उधर साद उसंतों ने भी प्रसाद में मिलावट को करोणों हिंदूओं की आस्ता के साथ खिलवाल करा दिया और दोशियों पर साख्त कारवाई की मांग किया जो भी घटनाएं हुई है जिसा जांच हुआ है उसे अस्पेश्ट हो गया है कि ना इसमें जो है यह चरवी मिलाए गया है गवर मचली का तेल मिलाए गया है और वहां की जो सरकार्थी उसको संग्यान में है कि नहीं है प्रसाद में कोलेस्ठाल किया था था ना उनसा उपर वो इविडेंस से आदार के लेकर पूरा उनको सदा देना है और गवर्वनेंट से मैं यह की निमेंड कर रहा है एक पूरा इसी भी जोतिरुपती मंदिर के पूर्वा पुजारी ने भी पांच साल से मिलावती घी का इस्तमाल करने की बात गई जबकि मंदिर प्रशासन ने भी माना कि पिछली सरकार पर सस्ते घी का इस्तमाल किया जा रहा था अबेकर चुर कॉग ही खून ही पुट जारी कि अपड़ को गीस अब प्रहीं कोग डेयरी घर प्रहितना फून भी कोग है अब एक रख प्रह दिए बदीन का जा थे अपवित्र में लीचिते टान यह हो सहकते हैं तिरुपती मंदिर के प्रसादम में मिलावट को लेकर सबसे पहले आरोप चंद्रबाभू नाइडू ने लगाए थी जिस पर नेशनल डेरी डेवलप्मेंट के रेपोर्ट ने महर लगा थी रेपोर्ट के मताविक जिस घी का इस्तमाल प्रसादम के लिए किया गया उसमें मचली के तेल और चर्वी मिलाए गई थी तमिल नाटू की ए आर फूट्स नाम की कमपनी ने घी की सप्लाई की थी खुलासे के बाद पूर्व की जगन सरका सवालों के घेरे में है यूरो रिपॉर्ट न्यूस एटीन आते हुए कड़ी कारवाई की मांग की खंडवा में भी शुरदालू नाराज देखे और हिंदों की आस्था से खिलवार इसे बताया है उदर लड़ू में मिलावट को लेकर बीजेपी विदाय कूशा ठाकुर ने नाराजगी जताए और मिलावट को राष्ट्र द्रोह तक करार दे दिया के साथ खिलवार किया गया यह एक अक्षम में अपराद है उन्हें कठोरतम दंड मिलना चाहिए क्योंकि शुद्र शाकाहरी लोग प्रभू के उपासक हैं और उसमें अनिमल फैट और यह दो त्रिपती बाला जी के प्रसादन पर विवाद मचा हुआ है अला कि इसके बाद अब लोगों के जह में तमामत के सवाल भी हैं देश भर में इस पर सवाल उठ रहे हैं और इस वक्त हमारे साथ दो धार्मिक शेहर अगर हम कहें जहां दो बड़े धार्मिक इस्तल हैं उजेन से अजे पटवा हमारे साथ जुड़ रहे हैं और मंसौर से नरेंदर धनुतिया हमारे साथ जुड़ रहे हैं अजे उजेन में भी अगर हम जिक्र कर है जो इस वक्त विवात चल रहा है प्रसादम को लेकर अजय कि देखिए उज्जेन बारा जो पिलिमों से एक महा काली कर मंदिर की नगरी है और एसे में यहां पर जो लड्डू बनते हैं वो उसकी गुनवक्ता पर भी से ज्यान दिया जाता है क्योंकि यहां के लड्डू को सब्सक्राइल को लेकर लिवोर्टरि में जाज की जाती है लेकिन तत्ते वड़ा विशह है कि यह जो मामला सामने आया है कि इसको चर्वी मिलाए गई है और सब्सक्राइल के साथ एसको लेकर उज्जेन की जो सज्दालू है आप उन्हें जानना चाहेंगे किस प्रकार से जो त्रिवति वाला जी में घट्ना किरम हुआ है कितना लगता है कि आप तो किस तरी की आश्ता स्विवार हुआ है बहुत जादा ही हुआ है मानिश के लिए मेरे पहचान के लोग हर साली जाते हैं मानिश के लिए तो बहुत जादा ही अनुचित हुआ है महाकाल मंजिर के आप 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 भड़ देख सकते हैं कि चुद्धता के साथ साथिक तकाई पूरा ध्यान रखा जाता है आप खोड़ने चेत्र में जा सकते हैं सभी के लिए आला हुएगा मुझात है कि मंदारां भी फुला रहता है कि आप खोड़न कर सकते हैं आप पताईए इस तरीक से दिरुवत्ती बालाजी में जो मिरावट खीली है उसको लेकर किसना बड़ा खिलवार है हिंदु धरम के साथ दोर बड़ा खिलवार है हमारे भगवार महाकालेशोर मंदिर में लट्टू और प्रसाज्यों अन्य शेत्रे वहां तीन तीन कारचार आवार मिल गए वह जो जोशी लोग है उनको पर हमारा हमांगे कि उनको पर सकतकारोई होना जाए बताएँ रहाइजी कि तरिवत्य वाला जी में खिलवार हुआ है अब्ला के साथ और उज्ञेन में लट्टू विस्टेए हैं उज्ञेन और तीरूपति वाला जी में जमीन आस्मान का अन्तर दिकाई दे रहा है वहाँ पर हाल दिलाल यह सुनने में आया है कि ग्रीफ चमरी और मश्रूख हिसाइल मिलाए जा रहा है जो कि हिंदो आस्ता के साथ खिलवार है जब कि में यहाँ पर महाताल मंदिन में एक अलक्ष लड़ो की हिंदो की निमान की बना रखी है लोगों के अपने विचारां स्वाबावे के लोग चाते हैं कि उनकी आस्ता के साथ खिलवार ना हो नरेंदर धरनोतिया मंसौर से हमारे साथ बने हुए नरेंदर मंसौर में खुद पशुपतिनाथ विराजते हैं आस्ता की नगरी है क्या मानना है लोगों का क्या कहते हैं इस विवाद पर जब से तिरुपती का मामला सामना आया है जो सबसे बड़ा धार्विक आस्था का केंदर है जहां पर पुरे देश नहीं पुरी दुनिया से लोग आते हैं और वहां का प्रसादम गरहन करते हैं और जैसे ही यह ख़बर आती है कि तिरुपती के प्रसाद में प्रसादम में काई की चर्वी प्रशू की चर्वी मशली का तेल मिलाए जाता था और यह लेबोरेटरी टेस्ट में साफ हो गया है उसके बाद ने सौभाई ग्रुप से भक्तों का आकरोश सामने आया है और भक्तों का आकरोश इस बात पर भी है कि जो भगवान को भोग पेले लगता है उसके बाद वो प्रसाद बनता है तो भगवान को भी वो स्युकार नहीं होगा हमारे साथ यहाँ पर कुछ भक्त मौजूद है उनसे पूसते है तुरुपत्य का मामला साब ने आया हुआ कि प्रसाद में चर्बी मिलाई जा रहे थी और बचली का तेल मिलाई जा रहा था आपने भी सुना कितना आक्रोश है इस बात को लें चाहिए ताकि जो है अपना सनातन दर्म खत्रे में न जाए और ऐसे व्यक्तिव को जो है उन्होंने मंदिर समिति के अंदर क्यों लिया गया है और यह तो बहुत बड़ा धोका हुआ है हिंदूों के साथ और बगवान जो है तिर्वाटि जो है दुनिया के सबसे अमीहlvania viol방 में से टिनाजाता है तो ऐसे मनदिर में और इस तरह हिंदू के साथ खिलवार हुआ है तो इस उपर تو बहुत सक्त कर् bringing action लेना चाहिए तो भाच्चे भी आ PayPal की सब्साद करहńsk और इन सब चीजों में इन व्यक्तियों के साथ उनका हटा देना चाहिए उस पत्से और उनके साथ कुछ न कुछ एक्षिन लेना चाहिए आप तो बहुत बड़े धार्मिक इस्तल से आईए अभी आपने बता है नाथत्वारा से आईए वहां की प्रसाद में कितनी पवित्र कि दुख की बात है हिंदू कहां जाए इतने बड़े मंदीत तिरुपती बाला जी जो कि आस्तागा बहुत बड़ा प्रतिक है हर धर्म के हमारे हिंदू हर समाज के लोग वहां जाते हैं और देखा जाता है कि इस प्रकार्ची तो बड़ा मतलब आक्रों से बहुत लोगों मैं जब से पता पड़ा है कि तिरूपती बाला जी मंदीर पर जो लोग इस चीज को मिलावट करें पाए जाते उनके साथ कड़ी से कड़ी सजा उनको मिलनी चाहिए और शाशन को ये देखके अब इंप्लोईस को रखना चाहिए कि कौन किस धर्म से है किस जाती से है उसके ब साथ बनाएगा कौन भगवान को भोग लगा कि कितने द्यान रखना चाहिए और मंदिर मंदर वाला को भी द्यान लखना चाहिए कि सुद्ध और साकारी परिशाद बनें बिल्कुल जिमेदारी है जो मंदर प्रबंदन